तो Hello friends, आज इस video में हम लोग बनाएंगे schezwan mud bowl prawn। तो इस video को स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक देखते रहिए, तो एक एक इंग्रेडिएंट आपको बताते जाऊंगा मैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल लिया है, अभी मैं इसको कटिंग करूँगा मैं, ठीक है फ्रेंड। तो इसी तरह से आपको भी ग्रीन चिली लेना है तीन पीस, और इस तरह से बीच में चीरा लगाना है। तो उसके बाद इसको चॉप करेंगे यहाँ पे हम लोग। तो इसी तरह से आपको भी चॉप करना है, ठीक है फ्रेंड। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि मुझे ग्रीन चिल्ली कैसे चॉप करते हैं, तो वेजिटेबल कैसे कटिंग करते हैं, तो मैंने वही video यहाँ पे थोड़ा सा दिखाया हुआ है, ठीक है फ्रेंड। तो इसी तरह से आपको ग्रीन चिल्ली चॉप करना है। यहाँ पे ऑनियन भी मैंने इस तरह से कट किया है। तो ये ऑनियन का जो भी येलो पार्ट्स रहता है ना, इसको निकाल देंगे, ये खाने को थोड़ा कड़वा करता है, ठीक है फ्रेंड। तो इस चीज़ को ध्यान रख लीजिए आप। यहाँ पे मैंने ये इसका ऑनियन को मैंने यहाँ पे जुलियन कट किया है। ये जुलियन बाद में बताऊंगा किस में यूज़ करना है, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे कैप्सिकम को कैप्सिकम भी हम यहाँ पे जुलियन कर, कट करेंगे। उसी तरह मैंने यहाँ पे छोटा सा एक ग्रीन कैप्सिकम लिया है, इसको भी हम जुलियन कट कट करेंगे इस तरह सा। आपको भी इसी तरह से जुलियन कट करना है, ठीक है फ्रेंड। मैं तो कुछ भी वेस्टेज नहीं करता हूँ, तो आप भी इसी तरह से वेस्टेज मत कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ग्रीन कैप्सिकम, रेड कैप्सिकम और ऑनियन मैंने जुलियन कट करके रेडी किया है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको भी रेडी करना है। अभी हम लोग ऑनियन को चॉप करेंगे। जो भी ऑनियन बचा हुआ था ना हमारा, तो उस ऑनियन को हम लोग यहाँ पे चॉप करेंगे। इस तरह से चॉप करना है आपको भी। यहाँ पे हम लोग का ऑनियन भी यहाँ चॉप हो चुका है, चॉप कर लिया है हमने। आपको भी इसी तरह से चॉप करना है, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे देख सकते हो चॉप हो चुका है। अभी हम यहाँ पे कोरिएंडर रहता है ना, जो धनिया बोलते हैं ना, हरा धनिया, उसको भी हम लोग यहाँ पे चॉप करेंगे इस तरह से।
तो आप, अब तो आपने देख ही लिया होगा कि मैं किस तरह से वेजिटेबल को चॉप करता हूँ मैं। और यहाँ पे पील गार्लिक लिया है मैंने, जो लहसुन बोलता है ना, उसको उसको छिलका निकाल के यहाँ पे मैंने इस तरह से चॉप कर रहा हूँ मैं। आपको भी इसी तरह से चॉप करना है फ्रेंड। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि मैं किस किस तरह से चॉप करता हूँ, तो मैं इसी तरह से चॉप करता हूँ मैं, जो भी चीज़ है ना। और यहाँ पे मैंने एक छोटा सा अदरक लिया है जिसको हम लोग बोलते हैं जिंजर, और इसको भी हम लोग इस तरह से स्लाइस करके इसको हम लोग बारीक चॉप करेंगे। अभी जब भी आप चॉप करोगे ना फ्रेंड, तो आप थोड़ा ध्यान से कीजिए ताकि आपका हाथ कट ना हो जाए, ठीक है फ्रेंड। तो इस तरह से आपको चॉप करना है ये जिंजर भी। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे ग्रीन रेड एंड ऑनियन पूरा मैंने जुलियन मारा है, और chop onion, coriander chop, garlic chop, ginger chop और ग्रीन चिली चॉप यहाँ पे पूरा मैंने रेडी करके रखा है। तो इसी तरह से आपको भी रेडी करना है, ठीक है फ्रेंड। और यहाँ पे मैंने प्रॉन लिया है आ, दस पीस। तो प्रॉन को हम लोग साफ़ करने का तरीका सीखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हो प्रॉन, मैंने एक प्रॉन लिया है। आ, इसको अभी हम लोग ये साइड का देख रहे हो ना, इस साइड का ये बहुत तीखा रहता है, जो चुभता है तो उसको निकाल देंगे हम लोग, जब खाने का टाइम है ना चुभता है, ठीक है, तो उसको निकाल देंगे। और इसके बाद में ये फ्रंट को हम लोग यहाँ बीच में इस तरह से चीरा मार के अंदर का जो कचरा रहता है ना, इसका नस रहता है, तो उसको उस नस को इस तरह से रिमूव करना है, ठीक है। तो सभी फ्रंट को इस तरह से आपको निकालना है, ऐसी टाइप का फ्रंट लेना है आपको, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे सब कुछ साफ़ कर चुका हूँ मैंने फ्रंट को बैक साइड से। और जो भी अभी हम लोग है ना, इसको फ्रंट को इस तरह से थोड़ा सा चीरा मार के इसको लंबाई करेंगे, लंबा करेंगे। तो इस तरह से आपको भी चीरा लगाना है, थोड़ा ध्यान से कट करना है फ्रेंड, आपका हाथ ना कट जाए। तो इस तरह से आपको चीरा लगाना है और चीरा लगा के ना इस तरह से धीरे धीरे आपको दबा के इसको लंबा करना है। देख रहे देख रहे हो आप, इस तरह से आपको लंबा करना है, ठीक है। तो आप तो समझ में आ गया होगा। तो मैंने सारा फ्रंट को इस तरह से मैंने यहाँ पे लंबाई किया है, ठीक है, लंबा लंबा करा है, तो साइड में कट करके। तो आपको भी इसी तरह से कट करना है। अब यहाँ पे हम लोग इसको मैरिनेट करेंगे। मैंने यहाँ पे चिल्ली पेस्ट लिया है हाफ स्पून, और यहाँ पे चिकन ब्रोथ पाउडर भी हाफ स्पून लिया है, और यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर रहता है ना, उसको भी मैंने लिया है हाफ स्पून, और सॉल्ट मैंने हाफ स्पून यहाँ पे लिया है। उसके बाद हम लोग डालेंगे यहाँ पे dark soya sauce half spoon, इस तरह से डालेंगे और इसको मैरिनेट करेंगे, अच्छे तरह से मिक्स करेंगे। अब देख सकते हो हम लोग का यह मिक्स हो चुका है, मैरिनेट हो चुका है। अब हम लोग इसको साइड में रख के इसका कोटिंग बनाएंगे हम लोग। कोटिंग बनाने के लिए आपको यहाँ पे मैदा चार स्पून लेना है, और जो कॉर्न स्टार्च होता है ना, कॉर्न स्टार्च, उसको हमने यहाँ पे पाँच स्पून लिया है।
उसके बाद इस तरह से मिलाएंगे हम लोग। और यहाँ पे है ना फ्रेंड, हम लोग एक अंडा डालेंगे। अंडे को भी अंडे को भी यहाँ पे मिक्स करेंगे हम लोग इस तरह से। आपको एक ही अंडा लेना है, ठीक है फ्रेंड। उसके बाद हम लोग यहाँ पे खाने का जो बेकिंग सोडा रहता है ना, वो लेंगे, डेढ़ स्पून लेंगे। उसके बाद यहाँ पे लेंगे white pepper powder one spoon और उसके बाद शुगर वन स्पून लेना है, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे मैं चिकन ब्रॉथ पाउडर भी डालता हूँ वन स्पून और यहाँ पे सॉल्ट लिया है मैंने वन स्पून। उसके बाद यहाँ पे मैं वाटर डालूँगा। वाटर आप हिसाब से डालिए, ठीक है। तो आपको मैं आगे दिखाऊंगा कि कैसा थिकनेस होना चाहिए बैटर। तो उसके बाद मिलाना है। अभी देख सकते हो बैटर है ना, आपको इतना थिक रहना चाहिए इस तरह से। प्रॉन में जो बैटर है ना लगना चाहिए। देख रहे हो आप मेरा उंगली में कितना अच्छा बैटर लग गया। तो इसी तरह से आपको बैटर बनाना है। तो ये इसको जितना अच्छा मिक्स करोगे उतना ही अच्छा है। तो हमने जो मैरिनेट किया था ना प्रॉन, तो उसका ऊपर हम लोग थोड़ा एक एक स्पून कॉर्नफ्लोर डाल के इस तरह से मिक्स कर देंगे इसको, ताकि जो हम लोग का बैटर है ना अच्छी तरह से ये प्रॉन पकड़ पकड़ ले। तो मैंने यहाँ पे मिक्स किया है। अभी चलिए फ्रेंड, हम लोग इसको फ्राई करने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मैंने ऑयल कढ़ाई लगाया है और जो भी हमने मैरिनेट किया था ना प्रॉन को मिक्स किया कॉर्नफ्लोर डाल के, आप देख सकते हो इस तरह से होता है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमने जो बैटर बनाया था मैंने यहाँ पे एक बॉल में लिया है। अभी हम लोग इसको एक एक पीस करके फ्राई करेंगे। तो इस तरह से आपको भी बैटर में लगा लगा के इस तरह से ऑयल में डालना है। देख रहे हो आप, इस तरह से डालना है। जब भी आप फ्राई करो ना, फ्राई करोगे ना फ्रेंड, थोड़ा ध्यान से करना है, ठीक है, क्योंकि ये ऑयल का मामला है। थोड़ा आपका हाथ में भी थोड़ा सा छिटका भी लग गया तो बबल्स आने का डर रहता है। तो ऑयल में जो भी चीज़ फ्राई करोगे ना, थोड़ा ध्यान से करना है करना है आपको। तो आप देख सकते हो मैंने पूरा प्रॉन यहाँ पे डाल चुका हूँ और इस तरह से वाइट होते जाएगा ये प्रॉन। और उसके बाद में इसको थोड़ा सा आप स्लो फ्लेम में आपको इसको कुक करना है। स्लो फ्लेम में कुक करना है, आपको गोल्डन ब्राउन निकालना है, ये गोल्डन गोल्डन ब्राउन कलर निकालना क्या निकालना है आपको। इसी तरह से देख सकते हो हम लोग का प्रॉन फ्राई होके इस तरह से गोल्डन कलर आ चुका है। अब ये फ्रेंड हम लोग इसको, इसका जो सॉस रहता है ना, सॉस बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक लिया है और नॉन स्टिक में आपको डालना है तीन स्पून ऑयल डालना है, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे मैंने तीन स्पून ऑयल लिया है। अभी इसको है ना, इस ऑयल को हम लोग चारों तरफ इस तरह से फैला देंगे।
उसके बाद यहाँ पे हम लोग डालेंगे गार्लिक जो चॉप रहता है ना, डेढ़ स्पून डालेंगे और जिंजर चॉप वन स्पून डालेंगे। उसके बाद ग्रीन चिली चॉप डालना है आपको वन स्पून। उसके बाद आपको ऑनियन डालना है दो स्पून और इसको अच्छी तरह से आपको इस तरह से सौते करना है। तो जब तक ये ब्राउन नहीं होगा तब तक आपको सौते करते रहना है। उसके बाद हमने जो ऑनियन कैप्सिकम जो जुलियन लिया था ना, इसको यहाँ पे डालना है। अभी आपको, अभी तो आपको समझ में आ गया होंगे कि हमने किस क्यों कट किया था। तो यहाँ पे हमने डाला है जुलियन ऑनियन एंड कैप्सिकम। उसके बाद हम लोग इसको अच्छी तरह से सौते करेंगे इस तरह सा। तो थोड़ा ये ऑनियन कैप्सि ऑनियन कैप्सिकम है ना, थोड़ा सा ब्राउन नहीं होगा ना, लाइटली ब्राउन नहीं होगा, तब तक आपको इसको थोड़ा भूनते रहना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हम लोग का ब्राउन हो चुका है और यहाँ पे हम लोग डालेंगे वन स्पून शेजवान सॉस। याद रखिए फ्रेंड, शेजवान सॉस मैंने बॉटल का यूज़ किया है। और उसके बाद यहाँ पे श्रीराचा सॉस डालूंगा मैं डेढ़ स्पून। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे टमाटर सॉस। टमाटर सॉस आप नॉर्मल टमाटर सॉस ले सकते हो। उसके बाद हम हम लोग इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि ये जो है ना सॉस चारों तरफ मसाला में पकड़ ले। और यहाँ पे हम लोग डालेंगे white pepper powder half spoon और सॉल्ट डालेंगे हाफ स्पून। उसके बाद डालेंगे शुगर हाफ स्पून। याद रखिए फ्रेंड, आपको ज़्यादा मसाला नहीं डालना है, जो सॉल्ट वगैरह आता है ना ज़्यादा नहीं डालना है। पहले भी हमने मैरिनेट में डाला था। तो यहाँ पे हम लोग प्रॉन है ना जो हमने फ्राई किया था उस प्रॉन को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद इसको टॉस करेंगे, हाई फ्लेम करेंगे, उसके बाद टॉस करेंगे इसको। तो यहाँ पे मैंने कोरिएंडर भी डाला है और उसके बाद यहाँ पे इस तरह से टॉस करेंगे, ठीक है फ्रेंड। तो आप भी इसी तरह से टॉस कर लो। अगर आपको इस तरह से टॉस करना नहीं आता है तो थोड़ा धीरे धीरे करना तो पड़ेगा ही, आपको सीखना तो पड़ेगा। तो यहाँ पे आप मैं किस किस तरह से टॉस कर रहा हूँ उसी तरह से आपको भी ट्राई करना है फ्रेंड, तो डेफिनेटली आपको आ ही जाएगा, ठीक है फ्रेंड। कोई भी चीज़ है ना आदमी सीख के नहीं आता है, सीखना पड़ता है, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे मैंने सिखा रहा हूँ तो आप उसी तरह से कर लो। तो यहाँ पे ना फ्रेंड मैंने एक, अभी ये हम लोग बन के रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने एक रेड कैबेज लेके मैंने उसको जुलियन कट करके यहाँ पे बॉल में डाला था ताकि ये फ्रंट को है ना इस तरह से मैं सजा सकूँ यहाँ पे।
तो इसी तरह से आपको भी सजाना है फ्रेंड, ठीक है। तो फ्रेंड ये रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और आप इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, करना मत भूलिए फ्रेंड। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।